आज जम मैं अपने देश भरके जुझहारू कारिकरताओं को पार्टिय स्थापना दिवस की बधाईयां दे रहा था तो मेरा भाजपा का एक दोस्त हम को बोला कि भाई इस पार्टि को तो Echo हkę ने बनाया था हमने कहा सुनो न तुमारे घर्म में जो बल्व जलता है न उसको भी किसी अंग्रेज बनाया है फोड के फिक दो उसको मैं एक बात आप लोगों से कहना चाहता हूँ और ये एक-एक कारकरताओं को जानने के लिए जरूरी है कि विज्ञान का कोई देश नहीं होता है विज्ञान और देश सारुभावमिक होता है वर्ल्ड वाइड होता है इस बात को याद रखियेगा और जो 1885 में पार्टी बनी उस पार्टी को नया स्वरूप और नया कलेवर अगर किसी ने दिया तो 1920 के बाद उस महान इंसान का न काम महात्मा गांधिया इस बात को याद रखियेगा और तर भार्टिया वार्टीय रास्ट्य करेस का जंडा बुलंद कर रहे हैं जिसके बारे में हमारे युवा आमदार जीसान ने कहा व Baghर्टीय रास्ट्य कांग्रेस को महात्मा, गांधिय कोमिक विजह और चलने वाली है जो कहते थे रघुपती राघव राजा राम पतीत पावन सीता राम यिश्वर अल्ला तेरो नाम सबको सन्मति दे भगवानी और हमको गर्व है इस बात का कि 1885 मेंबरी भारतिय राष्ट्रिय कॉंग्रेस 1920 में महात्मा गांधी के नेत्रित में बंडित जवाहलान नहरू के नेत्रित में मौराना अबुलकलाम आजाद के नेत्रित में और सरेज निनाइडियू के नेत्रित में सरदार बल्ला भाई पटेल के नेत्रित में सुवास चंदर बोस के नेत्रित में वो पाटी पूर्ण स् का मांग करती है और वो कहती है आधी अधूरी आजादी नहीं चाहिए आजादी चाहिए तो पूरी आजादी चाहिए और हमें गर्व है कि वही भारतिय राष्ट्य कॉंग्रेस 15 अगस्त 1947 को देश को अंग्रेजों से आजाद कराती है और देश जब अंग्रेशों से रहे थे क्योंकि उस वक्त भी वही राजनीती हुई जिस राजनीती को हम 2014 से इस देश में देख रहे हैं वही राजनीती हुई जो 2014 से आपके वाटसेप पे आ रहा है एक तरफ मुस्लिम लीग थी और मुस्लिम लीग के नेताओं ने कहा कि दो अलग अलग धर्म के लोग इस देश में एक साथ नहीं रह सकते हैं दूसरी तरफ हिंदू महासभा थी जिसने कहा कि दो अलग अलग धर्म के लोग साथ में नहीं रह सकते हैं लेकिन इतिहास याद रखिएगा बरे शर्म की बात है कि हिंदू महासभा और मुस्लिम लीग साथ में मिल करके सरकार बना ली इस बात को याद रखिएगा यह बात आज जब हम पार्टी की अस्थापना दिवस मना रहे हैं तो एक-एक कार्करताओं को याद रखने की जरूरत है कि जो आजादी 15 अगस्ट 1947 को इस देश को भारतिय रास्टिय कॉंग्रेस ने दिलाया है उस आजादी को अगर कोई बचा सकता है तो उस पार्टी का नाम भारतिय रास्टिय कॉंग्रेस है और उस नेता का नाम राहुल गंधिया इस बात को याद रखिएगा इस बात को याद रखिएगा जब मैं छोटा था तो मैं अपनी दादी से सवाल पूछता था कि दादी यह बताओ देश जब प्राप्त करना आजादी प्राप्त करने से कम नहीं होता है इस बात को याद रखना मैं अपने सेवादल के कुछ साथियों को यहां खड़ा देख रहा हूं आप लोग भारत जोरो यात्रा में सामिल हुए है यह सिर्फ बतमान की बात नहीं है यह इतिहास है और यह इस दे को आपस में बाटना चाहते हैं एक वो है जो नफरत की भासा बोल रहे हैं एक वो है जो इनसान को आपस में उनकी पहचान के आधार पर लड़ा रहे हैं एक वो है जो इस देश के लोगों का रोजी रोटी छीन करके अपने दोस्तों की तिजोरियों में भर रहे हैं दूसर करना है कि इस देश के भीतर सब के लिए रोजी रोटी का इंतजाम होगा यह देश सब का है सिर्फ पधान मंतरी के दोस्त का नहीं है इस बात का हमको संगर्श करना परेगा इसलिए जब आज हमारे सामने दो तरह की विचार है एक तरफ वो लोग हैं जो नफरत की भाशा बो परेगी एक तरफ वो लोग हैं जो दंगा फेलाने की बात कर रहे हैं हिंसा करने की बात कर रहे हैं तो हमको आपस में मिल जुल करके एक जुठो करके रहने की जरूरत है और आप लोगोंने दिखा होगा एक सांसद हैं भोपाल की सुना एक नहीं सुना है मैं उनको साधवी नहीं बोलता हूँ, क्योंकि साधवी की भाशा में न हिंसा नहीं होती है, जो सन्यासी होता है, वो नफरत की बात नहीं करता है, जो सन्यासी होगा, वो नफरत की बात नहीं करेगा, और जो नफरत की बात करेगा, वो सन्यासी नहीं हो सकता है, इस बात को याद रखिएगा, तो वो जो सांसद हैं उन्होंने हिंसा की बात की तो मुझे इसमें न एक एक जो है साजिस दिखाई देता है साजिस जानते हैं क्या है वो सांसद महोदिया एक्चुली जया सहा के पापा का मजाग उड़ा रहे थे जया सहा के पापा का मजाग कैसे उड़ा रहे थे देश का ग्री मंतरी कौन है अमिद सहा है न तो कानून वेवस्था का पालन करना किसका काम है अमिद सहा का तो साध भी ये कह रही थी कि अमिद सहा निकम्मा है इसलिए अपने घर में चाकु तेज कर लिए यही कह रही थी न उस बयान का ये भी मतलब तो निकाला जा सकता है कि आप इस देश के बहु संख्यकों को डरा रहे हैं और आप ये बता रहे हैं कि जैसाह का पपा किसी काम का नहीं है इसलिए अपने घर में चाकू तेज कर लीजिए यहां बात आपको ठीक लगती है यहां पुलिस के लोग बर्दी पहन करके खरे हैं क्या मैडम हमी लोग चाकू तेज कर लें ता आप लोग क्या किजिएगा उत्तर पर देश पुलिस की तरह मूं सही ठाइठाइगा क्या किजिएगा बताइए बताइए इस देश की अनुन बेवस्था का क्या होगा अगर हमको अपने घर में चाकू तेज करना है तो फिर ग्री मंत्री किसलिए है अपने बेटा को बिशी सिए का सेक्रेटरी बनाने के लिए किसलिए है ग्री मंत्री किसलिए है रक्षा मंत्री इस सवाल को अपने मन में पूछिए और इस समझ में आएगा कि ये नफरत की भासा क्यों बोली जाती है ये नफरत की भासा इसलिए बोली जाती है ताकि हम आपस में लड़ने लगें और जब हम आपस में लड़ने लगेंगे तो हमारा रेलवे बेच करके अपने दोस्त की तुज़ोरी में साहब पहुचा देंगे साहब ने कहा कि हम ट्रेन के डब्बे में चाय बेचते थे गुरू हम आपको चाय बेचते हुए तो नहीं देखे हैं लेकिन रेलवे बेचते हुए आपको देख रहे हैं गुरू हम आपको चाय बेचते हुए तो नहीं देखे हैं लेकिन BSNL बेचते हुए देख रहे हैं गुरू हम आपको चाय बेचते हुए नहीं देखे हैं लेकिन LIC बेचते हुए देख रहे हैं देख रहे हैं और अगर कोई चाय बेचने वाला होता तो दूर्द का दम बढ़ाता क्या मैं मोदी जी की तरफ पूछूं क्या अगर कोई चाई बेचने वाला देश का प्रधान मंत्री होता तो जब नया साल आने वाला है तो दो रुपईया दूद महंगा किया जाता क्या दूद से इनका नाता नहीं है चीनियों से जरूर है दूद से नाता हो नहो चीनी से जरूर है और ये बात मैं क्यों बोल रहा हूँ पहली वार ऐसा हुआ है कि कोई हमारे यहां आ गया गलत किया पूरी तरीके से भारतिय राश्टिय कॉंग्रेस चाईना का बिरोध करती है उसकी निंदा करती है कि चाईना को कोई अधिकार नहीं है को हमारी सेमा में सीमा में घुसे और अगर घुसेंगे तो हमको अपने देश के जवानों पे भडोसा है हमारे घर में लोग फोज की नौकरी करते हैं इसलिए हमको पता है अरे जूता नहीं भी होगा न तो हौसलों से उनका मुकाबला करेंगे यह बात हम जानते हैं लेकिन कुछ निकम में लोग हैं कि बरी चालाकी से बरी चालाकी से बर्दी के पीछे छुप जाते हैं कभी बर्दी को बदनाम कर देते हैं कभी बर्दी के पीछे छुप जाते हैं जब प्रग्या बोल रही थी चाकू तेज कर लीजिये तब बर्दी को बदनाम कर रही थी पुलिस वालों का मजाकुरा रही थी और जब सरकार से सवाल पूछा गया तो बर्दी के पिछे छुप गए तो मैं उनसे कहना चाहता हूं कि विपक्च होने के नाते हम सरकार से सवा सवाल पूछना सेना का अपमान करना नहीं होता है सरकार ये जवाब दे कि परधान मंत्री जब कहते हैं कि ना कोई आया था ना कोई आया है तो हमारे जवान घायल कैसे हुए इस सवाल का जबाव रक्षा मंत्री को देना चाहिए दोस्तों हमें गंभीर परिस्थिती से कंग्रेस जिस तरीके से मजबूत विपक्ष की भूमी का निभा रही है हमारे एक एक कारिकरताओं को इस देश के एक एक घर तक पहुचना परेगा और जो हमारी विचारधारा है बैसनब जनते तेने कहिए पीड पढ़ाई जाने गए बैसनब होने का मतलब होता है दूसर के दुखदर्द में सामिल होना और आज इस देश का दुखदर्द क्या है दुखदर्द ये है कि जी एस्ति और नोट बंदी के चलते इस देश के ब्यापार को तवाह कर दिया गया है दुखदर्द ये है कि सो में से पैंटालीस लोग बेरोजगार होकर के घुम रहे हैं दर्द ये है कि हर 15-16 में मिनट में हमारी किसी महिला के साथ कोई अत्याचार होता है दर्द ये है कि सोसितों बंचितों के उपर अत्याचार हो रहा है दर्द ये है कि दिन भर ये साहब क्या भाऊ लाठी लेकर के ड्यूटी करते हैं बुरहपा में पैंसन नहीं मिलेगा त इस देश का बुनियादी सवाल रोजी, रोटी, कपरा, मकान, सिख्छा, स्वात, सरक, बिजली पानी का सवाल है। इसलिए हम आपसे यह आंतिम आग्रह करना चाहते हैं, कि जब तक भारतिय रास्त्रिय कॉंग्रेस है, तब तक इस देश के उपर गोड़से की विचाधारा नहीं थोपी जा सकती है, इनसान को इनसान से नहीं लड़ाया जा सकता है, इनसान को इनसान से नहीं बाटा जा सकता इसलिए हमको अपने देश के बुनियादी सवालों पर बात करना है और बुनियादी सवाल पर बात हो इसके लिए जरूरी है कि नफरत की भाषा जो बोलने वाले लोग हैं हम उनके साथ नहीं खड़े होंगे समाज को जो बांटने वाले लोग हैं हम उनके साथ नहीं खड़े यह है कि सरकार कुछ भी भासन दे दे महंगाई से इस देश की अर्थ विवस्था की कमर तूट रही है सचाई यह है कि नौकरियों के नहीं चलते अकेले रेलवे में धाई लाख पोस्ट खाली है नौकरियों में भरतियां नहीं होने के चलते नौजवानों के सपने तूट र यह जो देश का सपना तूट रहा है उस तूटे हुए सपने को जोरने का नाम है भारत जोरो यात्रा है इस बात को याद रखिएगा और यह भारत जोरो यात्रा अपने मुहीम में सफल होगा जब हम भारत्य राष्ट्य कॉंग्रेस के एक-एक कारी करता जो भारत्य का संबिधान दिया है और यह जो बराबरी का संबिधान है जब तक ये संबिधान जिन्दा रहेगा तब तक हिंदू और मुसल्मान को आपस में कोई लड़ा नहीं सकता है इस देश को कोई मिटा नहीं सकता इस बात को याद रखिएगा इसलिए संभिधान की रक्षा करने के लिए बार के राष्ट्य कॉंग्रेस के विचारों को जनता के बीच में लेकर जाने के लिए और जनता के जो सवाल हैं रोजी रोटी कप्रा मकान का सवाल उस पर इमानदारी से लड़ने के लिए मैं आप तमाम लोगों को बढ़ाई देता हूँ शुक्रिया देता हूँ और एक बार फिर से आप सब लोग पार्टी अस्थापना दिवस में शामिल हुए इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद करके बात को खत्म करूँगा शुक्रिया इनकलाब जिन्दाबाद जै हिंद जै महाराश्टरा जै हिंद आपका बात को खत्म को खिया महान के जब हुए लुक्रिया जय दमशेल झाल झाल